नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, शिक्षा विभाग बिहार में इन दिनों काफी चर्चा में है। आपको मालूम है कि 25 दिसंबर को राज्य में छुट्टी घोषित है, लेकिन आपको बता दें कि अब शिक्षा विभाग का एक और बड़ा आदेश आ गया है। आपको बता दें कि अब इस आदेश के बाद एक बार फिर से शिक्षा विभाग के अधिकारियों और कर्मियों के बीच हड़कंप मच गई है, क्योंकि शिक्षा विभाग का डंडा एक बार फिर से छुट्टियों पर चल गया है और 25 दिसंबर वाली छुट्टी को रद्द कर दिया गया है और साफ-साफ कह दिया गया है कि छुट्टियां 25 दिसंबर से छुट्टियां शिक्षा विभाग के अगले आदेश तक के लिए रद्द की जाती है। आपको बता दें कि शिक्षा विभाग की ओर से बड़ा नोटिस जारी कर दिया गया है। क्या कुछ लिखा गया है उस नोटिस में, आइए तफसील से आपको इस रिपोर्ट में बताते हैं। देखिए, क्रिसमस डे के अवसर पर बिहार में 25 दिसंबर को, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि पहले से छुट्टी घोषित है, पर राज्य में सबसे ज्यादा चर्चा में बने रहने वाले शिक्षा विभाग का डंडा अब इस छुट्टी पर चल गया है। आपको बता दें कि K K Pathak के निर्देश पर 25 दिसंबर से अगले आदेश तक सभी तरह की छुट्टियों को रद्द कर दिया गया है और इसको लेकर माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव ने आदेश जारी कर दिया है। आदेश में 25 दिसंबर से अगले आदेश तक शिक्षा विभाग के सभी कर्मियों की छुट्टी रद्द कर दी गई है। आपको वो लेटर भी, वो नोटिस भी हम दिखा रहे हैं। देखिए क्या कुछ लिखा गया है इसमें। साफ-साफ लिखा गया है कि द्वितीय चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा का परिणाम बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा प्रकाशित कर दिया गया है। दिनांक 25 से काउंसलिंग की तिथि भी विभाग द्वारा निर्धारित कर सूचना प्रकाशित कर दी गई है। ऐसी स्थिति में कार्य की महत्ता को देखते हुए राज्य के शिक्षा विभाग के सभी पदाधिकारी एवं कर्मियों के अवकाश दिनांक 25 से अगले आदेश तक रद्द की जाती है। देखिए, कहा गया है कि अगर कोई स्थिति काफी गंभीर हो तो आप मुख्यालय से अनुमति प्राप्त करने के बाद ही अवकाश ले सकते हैं। देखिए, यहाँ पर यह भी कहा गया है कि प्रथम चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के आधार पर नियुक्ति एवं विद्यालयों में पदस्थापित विद्यालय अध्यापकों की संख्या बल की जांच, इससे संबंधित डेटा के शुद्धिकरण हेतु सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को आदेश दिया जाता है कि दिनांक 24 को प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी प्रधान शिक्षकों की बैठक कर उक्त कार्य को पूरा करने पूरा करने का काम सुनिश्चित करें। तो देखिए, आपको बता दें कि पहले भी आपने देखा है कि किस तरह से छुट्टियों में कटौती कर दी गई थी। आपने देखा है कि कैसे के के पाठक ने बड़ा एक्शन लिया था और छुट्टियों पर के के पाठक का डंडा चल गया था। और अब एक बार फिर से शिक्षा विभाग ने बड़ा नोटिस जारी कर दिया है। 25 तारीख को घोषित छुट्टी को अब रद्द कर दिया गया है और साफ-साफ कह दिया गया है कि छुट्टियों को शिक्षा विभाग के अगले आदेश तक के लिए रद्द किया जाता है। तो ये पूरी जानकारी आपको कैसी लगी है कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा live cities.